हेलो एवरीबॉडी, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल डिफेंस मैथ्स पे। तो जैसा कि आपको पता होगा, यहाँ पे हम डिफेंस रिलेटेड सभी क्वेश्चंस को ट्राई करते हैं। डिफेंस से रिलेटेड सभी मैथमेटिक्स क्वेश्चंस मैं करवा रहा हूँ और इसके साथ साथ मैं पूरा कोर्स आपको यूट्यूब पे करवा दूंगा ताकि आपको एक हेल्प मिल सके एग्ज़ाम को क्लियर करने में बिना किसी फीस के, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज के सेशन में मैं ट्राई करूंगा यूपीएससी का जो रिसेंट एग्ज़ाम हुआ था, यूपीएससी का रिसेंट एग्ज़ाम हुआ था GS PAPER 2, Maths के क्वेश्चन जो हैं और उसके जो रीजनिंग के क्वेश्चन हैं उसको मैं यहाँ लेके आया हूँ। आप सभी लोगों के साथ मैं वो डिस्कस करूँगा। ये CDS के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चंस हैं और उनको पढ़ना आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ऑब्वियसली, है ना। काफ़ी लॉजिकल क्वेश्चंस हैं, काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी हैं कुछ कुछ जो CDS के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम अप्रोप्रिएट है। और इसमें कुछ आपके जो अरिथमेटिक का सेशन रहेगा, वै-, वैसे तो सारे अरिथमेटिक के सेशन हैं इसमें, अ, स-, सारे अरिथमेटिक के क्वेश्चंस हैं, वो आपको AFCAT के एग्जाम में भी काम आएंगे, है ना, और आपको CDS में भी काम आएंगे। तो, अ, I think जो दोनों की तैयारी कर रहे हैं, कोई AFCAT की कर रहा है, कोई CDS की कर रहा है, उन दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ कुछ इसमें क्वेश्चंस हैं आपके रीजनिंग के, जो कि आपकी OIR में भी आपकी हेल्प करेंगे, ऑफिसर्स इंटेलिजेंस रेटिंग में भी आपकी हेल्प करेंगे। तो तीनों पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन ये होने वाला है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। तो आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। ये जो पेपर हुआ था टेंथ अक्टूबर को हुआ था, टेंथ अक्टूबर को, और ये सेट आपका बी है, ठीक है। बी सेट को मैं यहाँ पे करवा रहा हूँ, ठीक है, UPSC CSAT का एग्जाम में, है ना, GS PAPER 2 PRELIMS का। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, 120 लोगों का एक ग्रुप है, ग्रुप ऑफ 120 पर्सन्स, 80 आर इंडियंस, 80 लोग इसमें इंडियंस हैं और रेस्ट आर फॉरेनर्स, रेस्ट इसमें क्या है, फॉरेनर्स है। Further 70 persons in the group can speak English, 70 लोग जो इस ग्रुप में हैं वो इंग्लिश बोल सकते हैं, ठीक है। देखो पहली बात इन्होंने अगर बोल दिया 80 इंडियंस हैं और 70 इंग्लिश स्पीकिंग है, ठीक है, तो ये जाके टोटल कितना हो गया, 150 हो गया। 150 लोग तो है नहीं, तो 30 ये कॉमन होंगे, मतलब 30 यहाँ पे कॉमन होगा। ऐसे करते हैं ना वेन डायग्राम में, 80 प्लस 70 माइनस 120 कितना आ गया ये, 150 माइनस 120 30। 30 लोग है ना ये कॉमन होंगे इसमें, ये इंडियंस भी होंगे और इंग्लिश स्पीकिंग भी होंगे। बाकी यहाँ पे 70 इंडियंस ऐसे हैं जो इंग्लिश नहीं बोल सकते हैं, ठीक है ना, और यहाँ पे 40 ये क्या है, इंग्लिश स्पीकिंग करते हैं और साथ ही साथ ये फॉरेनर्स भी हो जाएंगे, है ना।
अब यहाँ पे क्या पूछा है, the number of Indians who can speak English is, obviously 30 आ गया आंसर, सीधे सीधे 30 पे मार्क कर दो, है ना। इजी क्वेश्चन था, ठीक है। मैं थोड़ा जल्दी करवाने की कोशिश करूंगा क्वेश्चंस को, ठीक है ना। जो क्वेश्चन समझ नहीं आएगा आप कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बता देना, मैं उसको दोबारा सॉल्व करवा दूंगा या फिर कमेंट सेक्शन में आपकी क्वेरी को सॉल्व कर दूंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है आपके सामने। Consider 3 digit numbers without repetition of digits. देखो 3 डिजिट्स के कोई नंबर है उनका रिपीटिशन नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। 3 डिजिट्स के नंबर कैसे होते हैं आपका, 1 2 3 हो सकता है, 2 3 1 हो सकता है, इस टाइप के, है ना। ऑब्टेन्ड, ऑब्टेन्ड हुए हैं कैसे, using 3 non zero digits, non zero digits होना चाहिए, जीरो नहीं आना चाहिए, विच आर मल्टीपल्स ऑफ 3। देखो 3 के मल्टीपल्स क्या क्या हो सकते हैं, 3 के मल्टीपल्स एक 3 हो सकता है, 6 हो सकता है और 9 हो सकता है ना। और 3 डिजिट के नंबर के लिए हमें यही नंबर चाहिए, इसके अलावा हम कोई नंबर नहीं ले सकते हैं क्योंकि तीनों अलग-अलग नंबर हैं, है ना, तीनों अलग-अलग नंबर हैं, ठीक है। क्योंकि एक, एक 3 का मल्टीपल तो क्या हो सकता है, 14 भी हो सकता है, अ, सॉरी 12 भी हो सकता है, है ना, 3 4 जा 12, बट ये 2 डिजिट के नंबर में नहीं आएगा, ठीक है ना, सिर्फ यही वाला ले सकते हैं हम 3 6 9 टाइप के, है ना। चलो आगे, आगे बताता हूँ मैं आपको क्या बोलना चाह रहा है अभी ये। अब क्या बोल रहा है ये, let S be their sum, जितने भी नंबर होंगे, देखो जैसे एक ये नंबर ये हो गया 369, एक 639 हो सकता है, है ना, बहुत सारे नंबर हो सकते हैं, वो मैं आगे बता दूंगा आपको। अब उनका सबका सम करना है, let S be their sum, उनका सबका सम। अब ये बोल रहा है कि S is always divisible by 74, ठीक है, S is always divisible by 74। अब सेकंड क्या बोल रहा है, S is always divisible by 9। एक चीज तो यहाँ पे क्लियर है कि जो भी नंबर इस टाइप के आएंगे वो 9 से डिवाइड तो होंगे ही होंगे। रीजन क्या है इसका, रीजन ये है कि हर नंबर आएगा आपका, देखो मैं सारे नंबर लिख लेता हूँ, नंबर्स रिक्वायर्ड, जो भी नंबर्स रिक्वायर्ड हैं वो सारे नंबर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपके सामने। एक हो जाएगा आपका 369, एक हो जाएगा आपका हो जाएगा 396, ठीक है, एक नंबर ये हो गया, दो नंबर ये हो गए। अब 6 से स्टार्ट करो, 6 3 9 6 9 3, एक नंबर ये हो गया, ठीक है, दो नंबर ये हो गए। अब 9 से स्टार्ट करो, 9 3 6 9 6 3, ठीक है, बस इतने ही नंबर बन सकते हैं, ठीक है ना, बिकॉज डिजिट्स का रिपीटिशन भी अलाउड नहीं है, 3 3 3 नहीं हो सकता, ठीक है ना, 3 6 9 ही होगा, इतने ही नंबर आपके बन सकते हैं। तो देखो 9 का डिविजिबिलिटी रूल ये होता है कि डिजिट्स को सबको ऐड करेंगे वो 9 से डिवाइड होना चाहिए, ठीक है, 9 अब आप सबको सबको ऐड करो, three plus six plus nine, ये कितना हो जाएगा, देखो एटीन हो जाएगा। एटीन नाइन से डिवाइड करता है, है ना, करता है ना, तो सारे नंबर ऑटोमेटिकली नाइन से डिवाइड करेंगे, उनका सम भी नाइन से डिवाइड करेगा, ठीक है। तो आपका जो सेकंड है, सेकंड तो बिल्कुल सही हो गया, ठीक है ना, सेकंड बिल्कुल सही है आपका, उसमें कोई दो राय नहीं है, है ना। तो वन ओनली तो नहीं हो सकता, इसको कैंसिल आउट कर दो। नाइदर वन नॉट टू, ये भी गलत हो जाएगा। अब इन दोनों में से कुछ आंसर हमारा सही हो सकता है। अब 74 से डिविजिबिलिटी चेक करनी है। 74 का डिविजिबिलिटी रूल तो मुझे भी नहीं पता है ना, बट इतना कर सकते हैं हम, इसको ऐड कर सकते हैं आपस में, इसको हम ऐड करेंगे, उसके बाद 74 से डिवाइड करके देखेंगे, ठीक है ना। थोड़ा डिफिकल्ट टास्क है बट आप कर सकते हो। देखो मैं आपको समझाऊंगा कैसे ऐड करना है। देखो यहाँ पे कितना है, ये लगभग 400 के करीब करीब है ना, तो 400 ऐड कर दो 369 में, आपका हो जाएगा 769। 69 ना करके देखो यहाँ पे 4 आपने एक्स्ट्रा ऐड कर दिया था ना, तो 9 में से 4 माइनस कर दो, 5 आ जाएगा, 765, ठीक है, जल्दी हो जाएगा ऐसे। अब यहाँ पे क्या करो, यहाँ पे देखो 700 के करीब करीब है ना ये, तो 700 ऐड कर दोगे इसमें थर्टीन थर्टी नाइन हो जाएगा, 7 माइनस कर दो फिर से, 39 में से 9 में से 7 माइनस किया 32, इतना आ गया। फिर आपका देखो यहाँ पे क्या होगा, इसको यहाँ पे क्या करो आप, क्या करोगे, देखो नौ नौ सौ नौ सौ करो अट्ठारह सौ हो जाएगा, है ना, अठारह सौ, ये सिक्सटी प्लस थर्टी सिक्स हो जाएगा नाइन्टी नाइन, इतना आ गया। देखो सबसे पहले क्या करना, इनको लास्ट डिजिट्स जो है इनकी उसको ऐड करना, यूनिट डिजिट जो है उनको ऐड करना, फाइव टू और नाइन को, तो मेरा ये हो जाएगा आपका सेवन प्लस नाइन सिक्सटीन हो गया, ठीक है पीछे, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे फोर है, सेवेंटी फोर है, ये थर्टी सेवन इंटू टू होता है ये, और ये टू से डिवाइड हो रहा है, ऑब्वियसली लास्ट में सिक्स आ रहा है तो टू से डिवाइड हो रहा है। अगर यहाँ पे लास्ट में सिक्स नहीं आता, फाइव या थ्री आ जाता तो ये टू से डिवाइड नहीं होता, तो मतलब पहला वाला गलत हो जाता, बट अभी ये सही हो सकता है, ठीक है ना, तो सही हो सकता है अभी, तो फिर हम फर्दर चेक करेंगे आगे, क्या चेक करेंगे। देखो अब क्या करूँगा, सबको ऐड करूँगा। देखो सबको ऐड करना थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है क्योंकि कैलकुलेटिव हो जाएगा, है ना। ऐड करो thirteen thirty two, eight hundred की जगह मैंने नाइनटीन हंड्रेड ऐड कर दिया, ठीक है। उन्नीस नाइनटीन और थर्टीन कितना होता है, thirty two, thirty two, thirty two में से वन माइनस कर दो, थर्टी वन हो गया, ठीक है, इतना आ गया, क्योंकि यहाँ पे मैंने उन्नीस सौ ऐड कर दिया था ना, तो आपका आ गया थर्टी टू थर्टी वन, इसमें ऐड करो आप सेवन सिक्सटी फाइव को, ठीक है, ये कैलकुलेशन भी सिखा रहा हूँ आपको क्योंकि एग्जाम टाइम में आपको ये काम आएंगे ये सब चीज़ें, है ना। ऑब्वियसली काम आएगा कि नहीं आएगा, आएगा ना। तो देखो कितना हो जाएगा, ये थर्टी नाइन नाइन्टी सिक्स हो गया। अच्छा, अब मुझे चेक करना है कि थर्टी नाइन नाइन्टी सिक्स आपका, थर्टी नाइन नाइन्टी सिक्स आपका सेवेंटी फोर से या फिर थर्टी सेवन इंटू टू से डिवाइड होता है या नहीं होता है। अब आप यहाँ टू से डिवाइड कर दो, पहले टू से डिवाइड करोगे कितना हो जाएगा, नाइनटीन, नाइनटीन टू जा थर्टी एट, फिर नाइन, फिर एट, कितना आया वन नाइन नाइन एट आया। अब इसको थर्टी सेवन से डिवाइड करना है, ठीक है, थर्टी सेवन से डिवाइड करके देखो आप, करके देखो one nine nine eight thirty seven से डिवाइड करोगे आप, ठीक है, फाइव टाइम्स सिक्स टाइम्स तो नहीं जाएगा, फाइव टाइम्स जाएगा, है ना। और डेढ़ सौ और पैंतीस, डेढ़ सौ और पैंतीस कितना होता है, वन एटी फाइव, ठीक है। अब कितना बचा आपका, फोर बच गया, एट बच गया, वन फोर्टी एट बच गया, है ना। ऑब्वियसली चार से मल्टीप्लाई करोगे तभी आएगा, सात चौको अट्ठाईस होता है, फोर से मल्टीप्लाई करो एक सौ बीस और अट्ठाईस, तो मतलब सेवेंटी फोर से भी डिवाइड हो रहा है ये, ठीक है, सेवेंटी फोर से ये नंबर डिवाइड हो रहा है, तो आपका आंसर आ जाएगा बोथ वन एंड टू। इसको कैलकुलेशन ऐसे करनी पड़ेगी आपको, इसको ऐड करके देखना पड़ेगा इस नंबर को, है ना। तो देखिए आपका नौ से डिवाइड तो होगा ही नाइन से, वो तो बहुत ही आसान चीज़ है। आप इस सबको डिवाइड करके देख लो, जो लास्ट में नंबर मिला था मेरे को ये वाला नंबर, इसको नाइन से डिवाइड करके देख लो अगर चेक करना चाहते हो, है ना। सेवेंटी फोर के लिए तो आपको करना ही पड़ेगा चेक, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, ठीक है ना। थोड़ा जल्दी जल्दी करवाऊंगा क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन है और मैं चाहता हूँ कि छोटा सेशन रखूँ इसको पंद्रह बीस मिनट का, क्योंकि बच्चे एक घंटे की वीडियो देखते ही नहीं है, है ना। तो कोशिश ये करेंगे कि छोटे छोटे पार्ट्स में ले आऊँगा मैं इसको, है ना, या फिर हो सके तो एक पूरा सेशन कंप्लीट करवा दूंगा इसको, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन है, ठीक है। मैं दिखाता हूँ आपको क्या क्या है इसमें। There are two classes A and B having twenty five and thirty students respectively, ठीक है। एक क्लास है ए और बी है, ए और बी है, अ, इसमें ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स हैं, इसमें थर्टी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। ध्यान से देना, सारी चीज़ें अच्छे से ध्यान, ध्यान देना। In class A the highest score is twenty one and lowest score is seventeen. इसमें देखो मैक्स मिन लिख देता हूँ, मैक्सिमम और मिनिमम। इसमें मैक्सिमम कितना है ट्वेंटी वन, मिनिमम कितना है सेवनटीन, ठीक है। और अब बी वाले बच्चों में मैक्स और मिनिमम इसमें भी दिया हुआ है, क्या दिया हुआ देखते हैं।
इसमें क्या दिया हुआ है, in class B the highest score is 30 and lowest score is 22। यहाँ पे कितना 30 है हाईएस्ट और लोएस्ट कितना है 22, ठीक है। अब देखिए अब क्या बोला इसने, 4 students are shifted from class A to class B. अब यहाँ से हमने क्या किया, क्लास ए से 4 स्टूडेंट्स को यहाँ पे ले गए क्लास बी में, ठीक है ना, माइनस फोर किया यहाँ पे, यहाँ पे प्लस फोर स्टूडेंट्स कर दिया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, the average score of class B will definitely decrease. चलिए अब देखो क्या बोलना चाह रहा है आगे, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन है। अब ये बोल रहा है कि इसका एवरेज, जो बी का एवरेज है वो डेफिनेटली डिक्रीज होगा। देखो पहले क्या होता है, एवरेज जो होता है लाइव करता है, लाई करता है किस किस के बीच में, मैक्सिमम से छोटा होगा और मिनिमम से बड़ा या बराबर होगा, ठीक है। मैक्सिमम और मिनिमम के बीच में लाई करता है, ठीक है। एक बात तो समझ में आ गई। अब क्या होगा, अब चूँकि इसका एवरेज 22 से 30 के बीच में था, ए वालों का, ए, बी वालों का एवरेज इसके बीच में था, है ना। बट क्या हुआ, यहाँ से कुछ बच्चे आ गए जिनका एवरेज जो मैक्सिमम था वो भी 21 था, तो 21 तो इससे भी कम है ना, है ना, 21 तो आपका इससे भी कम है। तो बच्चे आएँगे तो कैसे आएँगे, अब उसका एवरेज हो जाएगा 30 से 21 के बीच में, है ना, 30 से 21 के बीच में। और डेफिनेटली, डेफिनेटली क्या होगा, जो बी का है ना वो एवरेज डिक्रीज हो जाएगा, इसका एवरेज गिर जाएगा, ठीक है ना, एवरेज गिरेगा, क्योंकि यहाँ से जिन बच्चे, जो भी बच्चे आए उनका, उनके नंबर कम थे, तो कम बच्चे आए तो इसका एवरेज डिक्रीज कर जाएगा। तो पहला तो बिल्कुल सही है, ठीक है, 1 तो बिल्कुल सही हो गया, है ना, एवरेज डिक्रीज करेगा उसका। सेकंड चीज उन्होंने क्या बोली है कि average score of class A will definitely increase. अब ए के जो बच्चे हैं उनका एवरेज जो है इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा, ये इस पर डिपेंड करता है। देखो एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ पहले, फिर आपको समझ में आ जाएगा। ए सपोज, सपोज ए के पास ना कितने कितने वैल्यूज थी, सपोज 20 था के पास 20 और दो, दो, दो वैल्यू लेता हूँ, 20, 20, 19 और 19 ले लेता हूँ, ठीक है, ठीक है, ऐसे समझो इसको। बी के पास मैं दिखाता हूँ आपको क्या क्या था, 20 के पास 22, 22 और 23, 30 जो भी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ध्यान से देखना, क्या करूँगा अगर मैं, क्या करूँगा अगर मैं ए से जो कम, इस कम नंबर है मेरे, कम नंबर है 19 19 वाले, इनको, इन दोनों को यहाँ ले गया, 19 19 इसमें ऐड कर दिया मैंने, तो बी ए का क्या हो जाएगा, एवरेज इंक्रीज हो जाएगा, 20 हो जाएगा नया एवरेज। पहले कुछ और था, पहले 20 और 19 के बीच में था, है ना, 20 और 19 के बीच में था इसका एवरेज, है ना। अब क्या होगा, इसका एवरेज 20 बच गया। बट अगर मैं ये करूँ अगर मैं ये करूँ कि इसमें से सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी वाले बच्चों को ले जाऊँ, जो ज़्यादा बच्चे हैं उसको यहाँ ले गया, देखो उसका एवरेज तो इस कंडीशन में भी डिक्रीज करेगा, बीस से तेईस के बीच में हो जाएगा एवरेज, है ना, बीस से तेईस के बीच में एवरेज हो जाएगा। बट यहाँ पे क्या होगा, अब बड़े जिनका नंबर ज़्यादा था वो चले गए यहाँ, अब इसका एवरेज कितना हो गया, नाइनटीन, नाइनटीन बच, नाइनटीन बच गया एवरेज। समझ में आ रहा है? तो ए के बारे में हमें कुछ भी पता नहीं है कि ए का डिक्रीज करेगा या इंक्रीज करेगा, क्योंकि अगर हम अच्छे इंटेलिजेंट बच्चों को वहाँ से ले गए जिनके नंबर ज़्यादा हैं तो इसका एवरेज डिक्रीज कर जाएगा, है ना। अगर हम कमज़ोर बच्चों के नंबर Marks यहाँ से ले गए तो इसका एवरेज इंक्रीज कर जाएगा। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ओनली, ओनली वन वाला हो जाएगा, ठीक है ना, पहला वाला सही है बस, सेकंड वाले के बारे में हम कुछ भी नहीं बता सकते, है ना। अगर आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है तो एक बार दोबारा वीडियो देख लेना, ठीक है। एवरेज का कॉन्सेप्ट यही होता है, इसका जो मेन फंडा है वो ये है कि average always lies between maximum and minimum, इसके बीच में फ्लक्चुएट करता रहता है, ठीक है ना, ठीक है। यही इसका एक, अ, क्या बोल सकते हैं मेन मंत्रा था, ठीक। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। ये क्वेश्चन बिल्कुल ध्यान से देखना, अच्छा लॉजिकल क्वेश्चन है, रीजनिंग का क्वेश्चन है, बट आसान है बट अच्छा है, ठीक है। क्या बोलना चाह रहा है इसमें, Priya is four ranks below Seema, statement और क्वेश्चन है, यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिए होंगे, कुछ क्वेश्चन दिया होगा। अब क्या बोल रहा है, Priya is four ranks below Seema and thirty first from the bottom, ठीक है। सीमा का कोई रैंक था, आई डोंट नो कितना रैंक था सीमा का, है ना। और जो प्रिया है ना उससे फोर रैंक्स बिलो थी, एक दो तीन चार, फोर रैंक्स बिलो, यहाँ, यहाँ पे कितना हो जाएगा, प्रिया हो जाएगा यहाँ पे। और थर्टी फर्स्ट है यहाँ बॉटम से, बॉटम से अगर देखूँ मैं तो ये थर्टी फर्स्ट है, ठीक है। समझ में आ रहा है। अभी हमें कुछ पता नहीं लग रहा है कि सीमा की रैंक कितनी होगी, है ना, मतलब बॉटम से तो पता लग रही है, मतलब टोटल बच्चे नहीं पता लग रहे कितने बच्चे हैं, इसके ऊपर कितने बच्चे हैं कुछ नहीं पता हमें, है ना। अब आप जरा क्वेश्चन को भी गौर कर लेना, क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, what is Seema's rank from the top in the class of forty. अगर फोर्टी बच्चे हैं टोटल, ठीक है, अगर टोटल फोर्टी बच्चे हैं, अब ये क्वेश्चन, अ, बिल्कुल क्लियर हो गया। क्या बोलना चाह रहा है, अगर टोटल फोर्टी बच्चे हैं, देखो थर्टी, थर्टी वन यहाँ तक आगे, प्रिया तक आगे, इसके आगे इतने नौ बच्चे हैं मतलब, ठीक है, एक दो तीन चार, यहाँ पे चार हो गया, इससे पहले भी कितने पाँच है, मतलब एक, एक दो तीन चार पाँच, पांचवी रैंक सीमा की होगी टॉप से बिल्कुल, है ना, एक दो तीन चार पाँच, है ना, पता लग रहा है। तो मतलब अब क्या बोलना चाह रहा है, which one of the following is correct in respect of the statements and the question. अब इसके बारे में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट और क्वेश्चन के रिगार्डिंग क्या हमारी वैल्यूज यहाँ पे सही हैं, क्या क्या ऑप्शन हमारे सही हैं। तो स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, statement one alone is not sufficient to answer the question. ये देखो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा।
स्टेटमेंट वन अलोन हमें बता रहा है कि हमारा जो सीमा की रैंक है वो कितनी है, है ना, क्योंकि यहाँ से पता लग गया था मैं टोटल क्वेश्चन से कि कितने बच्चे हैं, और क्वेश्चन में तो दिया ही था कि प्रिया की रैंक, अ, फोर है बिलो सीमा, और प्रिया की रैंक, अ, बॉटम से भी बता दी थी, ठीक है ना। तो सीमा की रैंक निकल गई यहाँ से, तो पहला गलत हो गया। अब सेकंड वाला देखते हैं, सेकंड वाला क्या होना चाह रहा है। Eena is two ranks above Seema. देखो सीमा यहाँ पे थी, टू रैंक्स अबव है, तो एक दो यहाँ पे क्या हो जाएगी अपना, ईना हो जाएगी, ईना होगी यहाँ पे, है ना। Seema is thirty seven from bottom, बिल्कुल बॉटम से थर्टी सेवन्थ है, ठीक है, थर्टी सेवन्थ है। अब चालीस बच्चों में, अब तो ऑब्वियसली ये तो बहुत ईजी है, ये तो पता लग ही जाएगा आपको। But is Seema's rank from the top in the class, thirty seventh है, चालीस बच्चे हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि सीमा की रैंक कितनी है ऊपर से, ठीक है। ये भी आसान क्वेश्चन है, <clears throat> ठीक है। तो मतलब पहला भी हो गया, पहला स्टेटमेंट भी सही हो गया, दूसरा स्टेटमेंट भी सही हो गया, ठीक है ना। तो आप क्या बोलना चाहेंगे, आइदर ये देखो सी हो जाएगा इसका आंसर, आइदर स्टेटमेंट वन अलोन और statement two alone is sufficient to answer the question, ठीक है, ठीक है। या तो स्टेटमेंट एक या स्टेटमेंट दो अलोन, अकेले अकेले काफ़ी हैं। कभी कभी क्या होता है कि इन दोनों की जरूरत पड़ती है, इन दोनों स्टेटमेंट्स की, तो क्या बोलते हैं, ये डी लग जाता है उसमें, both statement one and two are required to answer the question, ठीक है ना। और कभी कभी क्या होता है दोनों सफिशिएंट नहीं होते हैं, उनसे आंसर नहीं निकलता है, तो वन हो जाता है या टू हो जाता है, जो भी है, ठीक है, ये हो जाता है, ये हो जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चंस अच्छे हैं, बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चंस आ रखे थे। सीज करके जब मैंने पेपर देखा तो मुझे काफ़ी क्वेश्चंस अच्छे लगे थे, इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए जो कि, अ, CDS की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए भी एक सेशन किया जाए इस पे बेस्ड, है ना। चलिए, अच्छा ये भी सेम, सेम टाइप का क्वेश्चन है, यहाँ पे स्टेटमेंट है, कुछ क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना, स्टेटमेंट और क्वेश्चंस बेस्ड है। अब ये क्या बोल रहा है, A and D is heavier than B E F. क्या बोल रहा है, देखो ए और डी ये हैवियर है, इनका वेट बड़ा है किससे, बी ई और एफ से, ठीक है, बी ई एफ से बड़ा है। बट इन्होंने आगे क्या दिया, but none of them is the heaviest. अब इनमें से कोई भी हैवीएस्ट नहीं है, मतलब इन पाँचों में से भी कोई बड़ा है, यहाँ पे कोई होगा यहाँ पे जिसका वेट इनसे भी बड़ा होगा, ठीक है। स्टेटमेंट टू क्या बोल रहा है, A is heavier than D but is lighter than C. अब इसमें क्या बोल रहा है कि ए डी से बड़ा है, इसका वेट जो है हैवियर है और डी से, but lighter than C, C का ए से भी बड़ा है, सी का लाइटर है ना ए से, तो लाइटर हो गया, ठीक है।
Who is the heaviest among A B C D E, सबसे हैवीएस्ट कौन होगा? देखो दोनों क्वेश्चंस में क्या निकल के आ रहा है, इसमें से भी पता लग जाएगा आपको सबसे हैवीएस्ट कौन हो जाएगा, सी हो जाएगा। इसमें भी आपको पता लग रहा होगा, देखो पाँच टोटल लोग हैं, पाँच टोटल लोगों में से ए और डी इनसे तो बड़े हैं, ए और डी इनसे बड़े हैं बी और एफ से, but none of them is heaviest, heaviest कोई भी नहीं है, तो हैवीएस्ट इसमें भी सी निकल के आ गया, ठीक है। तो देखो सेम चीज बन गई इसमें भी, क्या बन गई, क्या बन गई, क्या हो रहा है इसमें, क्या पता लग रहा है। Which one of the following is correct in respect? Statement 1 alone is sufficient to answer the question. Or statement 2 is sufficient. अच्छा, एक, एक चीज और देखते हैं यहाँ पे। हाँ, एक चीज यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे ना सेकंड वाले स्टेटमेंट में, सेकंड वाले स्टेटमेंट में हमें ये पता नहीं लग रहा है कि बी ई एफ के बीच में हमारा क्या रिलेशन है, है ना। इसमें देखो मैंने गलती से बोल दिया था, इसमें सी हैवियर नहीं है, सी किससे हैवी होगा, सिर्फ सी हैवी हो रहा है ए से, ए जबकि हैवी है डी से, ठीक है ना, सी हैवी है डी से, ठीक है। तो स्टेटमेंट वन अलोन सफिशियंट है यहाँ पे, सिर्फ एक, एक सफिशियंट है यहाँ पे, है ना। सेकंड की जरूरत ही नहीं है, सेकंड तो सेकंड से कुछ पता नहीं लग रहा है हमें, सेकंड से कुछ अलग जानकारी नहीं मिल रही है हमें, है ना। तो स्टेटमेंट वन अलोन बहुत हो जाएगा, एक से ही आंसर निकल जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया, कौन सा क्वेश्चन हो गया, नाइन्थ क्वेश्चन हो गया, ठीक है, समझ में आ रहा है, है ना। स्टेटमेंट टू अलग है, स्टेटमेंट, स्टेटमेंट, स्टेटमेंट टू में आपका इसकी जरूरत नहीं भी है, इसके बिना भी हमारा स्टेटमेंट वन से ही काम चल जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर ए हो जाएगा, है ना। चलिए, आ, ये प्योर रीजनिंग का क्वेश्चन है, है ना, ये करवा देता हूँ। Um, in the English alphabet, English alphabet में the first four letters are written in opposite order. क्या कर रखा है इन्होंने, बेसिकली क्या कर रखा है, यहाँ से ऑपोजिट ऑर्डर में लिखा हुआ है फोर लेटर्स को ए बी सी डी ऐसे लिख रखा है, ठीक है। And the next four letters are written in opposite, फिर नेक्स्ट के जो आएँगे ई एफ जी एच, ये भी ऐसे लिखा होगा, ऐसे कर करके, और लास्ट में जो वाई और जेड है इंटरचेंज कर दिया ना, चौबीस दो बच गए थे वाई जेड, उसको जेड वाई कर दिया था। Which will be the fourth letter to the right of thirteen letter. देखो बहुत ईजी है, थर्टीन लेटर चेक करना है पहले किस क्या आएगा इसमें। देखो ये वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर फाइव सिक्स सेवन एट। अब देखो ई जी एच हो गया, आई जे के, आई जे के एल, ये बारह तक आ गया, आई जे के एल एम एन ओ पी, फिर एम एन ओ पी को फिर उल्टा लिख दिया है, M M M N O P, ठीक है, समझ में आ रहा है, ये उल्टा लिख दिया। देखो यहाँ पे जो पी है ना, ये थर्टीन लेटर आ रहा है, वैसे थर्टीन लेटर क्या होता है, एम होता है, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, उल्टा करने की वजह से थर्टीन आपका पी लेटर हो रहा है। अब इससे ना फोर्थ लेटर कौन सा होगा, फोर्थ लेटर एक दो तीन राइट साइड में, राइट साइड कहाँ है, यहाँ, ठीक है। अब यहाँ पे जो लेटर्स होंगे वो चारों उल्टे होंगे, यहाँ पे उल्टे लेटर्स क्या आ जाएँगे, क्यू आर एस टी, तो ये टी है ना, ये पी के चौथे फोर्थ राइट में आ जाएगा ना, right of the third letter, fourth letter हो जाएगा राइट साइड में, एक दो तीन चार, टी आंसर हो जाएगा, ठीक है, आपका आंसर हो गया बी। आपको मैं इस सेशन के लास्ट में इसकी जो पीडीएफ है वो भी प्रोवाइड कर दूँगा, है ना, तो भी डाउनलोड कर लीजिएगा, क्वेश्चंस भी मिल जाएँगे आपको, है ना, और आपका सॉल्यूशन भी मिल जाएगा, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखो, देखो सेवन बुक्स बोल रहा है ये, seven books P Q R S T U V are placed side by side, ठीक है ना, एक के बाद एक, एक के बाद एक साइड बाय साइड रखी हुई है। तो मैं इसको लिख लेता हूँ P Q R S T U V, ठीक है। फिर क्या बोला ना, आर क्यू टी है ब्लू कवर्स, क्या लिखा, क्या बोला है, आर तो बी बी कर देता हूँ, आर क्यू टी, ये सब क्या क्या है, ब्लू कवर है इस पे, ठीक है। And other have red covers, other red, बाकी सब में क्या है, रेड कवर है, उसको नहीं लिख रहा हूँ मैं कुछ, कोई बात नहीं, हम समझ जाएँगे, है ना, self explanatory. Only S and U are new books, S and U are new books, new में आगे मैं एन कर देता हूँ, new books, rest are old, बाकी सब पुरानी है, ठीक है, rest are old. P R S are law reports, P R S are law reports, क्या बोला इसमें, पी आर एस क्या है, सारी लॉ रिपोर्ट्स हैं, एल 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 कर दिया मैंने, ठीक है। रेस्ट आर गैजेटर्स, बाकी सब गैजेटर्स हैं। Books of old gazetteers, gazetteers with blue covers are, देखो विद ब्लू कलर्स बोल दिया ना, ब्लू कलर्स में क्या है, ये तीन ही है, एक ये, एक ये और एक ये, ठीक है। ओल्ड गैजेटियर्स, ओल्ड देखो ये भी ओल्ड है, ये भी ये भी क्या है, ये भी ओल्ड है, ये भी ओल्ड है, बट इसमें से जो ये है ना ले लॉ, ये कौन सी बुक है, लॉ रिपोर्ट्स है, तो ये आर तो कैंसिल आउट हो गया, आपका क्यू और टी बच जाएगा बस। ये आपका ओल्ड भी है, ब्लू कवर भी है और आपका गैजेटियर्स भी है, ठीक है ना। तो आ गया आपका books of old gazetteers with blue covers are Q and T, Q and T आपका ऑप्शन सी हो जाएगा।
तो ये तो आसान क्वेश्चन है, फिर भी कर लेते हैं एक एक बार, है ना, रीजनिंग में काम आएगा आपको, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे आपके सामने। क्या बोलना चाह रहा है, replace the incorrect term by the correct term in the given sequence. इस सीक्वेंस में हमें करेक्ट टर्म लिखनी है, ठीक है ना। थ्री टू सेवन करके कुछ है, ये पूरी टर्म है। यहाँ पे क्या लिखना चाह रहा है, where odd terms and even terms follow the same pattern. देखिए जितनी भी जानकारी होती है उसको ध्यान से पढ़ा करो हमेशा। यहाँ पे क्या बोल रहा है, odd terms and even terms follow the same pattern. देखो ये जो ऑड टर्म है ये यहाँ से गया, यहाँ गया, यहाँ गया, यहाँ गया, यहाँ गया, ये, ये ऑड टर्म्स हो गए। और जो इवन टर्म्स हो गए दो चार दस, वो कह रहा है कि सेम पैटर्न फॉलो करते हैं। तो देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, मैं पहले इवन, अ, ऑड वाला बना रहा हूँ, थ्री सेवन थर्टीन आ गया, फिर कितने का गैप हो गया, प्लस फोर का, इसमें कितने का गैप हो गया, प्लस सिक्स का गैप हो गया, है ना। फिर थर्टीन से ट्वेंटी वन, थर्टीन से ट्वेंटी वन, इसमें कितने का गैप हो गया, कितने का गैप हो गया, एट का। देख रहे हो यहाँ पे दो दो बढ़ रहा है, चार से फिर दो दो बढ़ रहा है, इंक्रीज हो रहा है। फिर कितना हो गया, थर्टी वन हो गया, कितना, टेन का इंक्रीज हो गया। बट अब, अब इन्होंने क्या बोला कि odd terms and even terms follow the same pattern, but A वाले में क्या हो रहा है, जो, अ, इवन वाला है उसमें टू से फोर हो रहा है, फोर से टेन हो रहा है। यहाँ देखो टू से फोर होने में टू का इंक्रीज हो रहा है, प्लस टू, बाकी सब तो सही है। फोर से टेन होने में सिक्स हो रहा है, फिर टेन से एटीन होने में प्लस एट हो रहा है, फिर एटीन से ट्वेंटी एट होने में प्लस टेन हो रहा है, ठीक है। बार बार सेम पैटर्न जा रहा है। फिर अब यहाँ पे गलती इनसे क्या होगी, टू की जगह जीरो आना चाहिए, तभी तो जीरो और फोर के बीच में फोर का गैप होगा, फिर यहाँ पे सिक्स का गैप होगा, ठीक है। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा, जीरो। तो जीरो को अगर टू की जगह लिखेंगे तब जाके पैटर्न सही बन जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे सही से फोर का गैप है, यहाँ पे भी फोर का गैप, ठीक है। समझ में आया, आसान क्वेश्चन था ये भी, है ना। चलो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं आपका, ठीक है। क्वेश्चन पे आप बिल्कुल ध्यान देना अच्छे से, है ना। क्वेश्चन की लैंग्वेज पकड़ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। फॉलोइंग इज अ मैट्रिक्स है ये, कोई क्वेश्चन की मैट्रिक्स है, रीजनिंग का क्वेश्चन है ये, ठीक है। मिसिंग एंट्री को हमने ढूंढना है, तो बोलना क्या चाह रहा है, the, the, the entries follow a certain trend row wise. Row wise मतलब इस तरफ से एक ट्रेंड है कोई, ठीक है ना। खुद बता दिया उन्होंने यहाँ पे। वैसे अमूमन रीजनिंग में क्या होता है, कुछ बताते नहीं है कुछ भी, रो वाइज या कॉलम वाइज आपको खुद ढूंढना होता है, ठीक है ना। तो आसान लग रहा है ये। पहली बात तो ये देखो ए बी सी दिख रहा है इसमें, ए बी सी दिख रहा है इसमें, इसमें आंसर क्या होगा, बी आएगा आपका, पहली बात तो, है ना। बट बी में भी क्या होगा, देखो सेवन और थ्री ऐड होके यहाँ पे टेन आ जा रहा है, नाइन और सिक्स ऐड होके यहाँ पे नाइन हो जा रहा है, थ्री और सिक्स ऐड होके। टेन और थ्री, थ्री आ जाएगा यहाँ पे, टेन और थ्री ऐड होके थर्टीन हो जाएगा, तो थ्री बी आंसर हो जाएगा। थ्री बी आपको कौन सा है, सी। जो आसान क्वेश्चन है उस पर यार टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है रीजनिंग का, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे डेसिमल, जब भी डेसिमल आ जाता है रीजनिंग में तो इसका मतलब वो डिफिकल्ट होता है थोड़ा, है ना। तो ये क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या बोलना चाह रहा है। You are given two identical sequences in two rows. Two identical हैं, ये भी और ये भी आइडेंटिकल है, ठीक है, सेम टू सेम है। आइडेंटिकल मतलब सेम पैटर्न होगा कुछ, ठीक है ना, सेम पैटर्न होगा। सेम क्वेश्चन जो पहले आया था कि सेम पैटर्न है वैसा ही है, ठीक है ना, इसका और इसका पैटर्न सेम है। Which is the entry in the place of C, in the place of C for the sequence second. Second sequence में सी की जगह ना, इस सी की जगह क्या आना चाहिए, इन नंबरों में से क्या होना चाहिए, ठीक है। ध्यान से देखिए इसको कैसे करना है, इसको देखो मैं समझाता हूँ क्या हो रहा है। बेसिकली यहाँ से यहाँ एट से फोर आने में हमने टू से डिवाइड कर दिया, ठीक है, टू से डिवाइड किया। फोर से सिक्स कैसे बनेगा, वन पॉइंट फाइव से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। अब सिक्स से ना फिफ्टीन कैसे बनेगा, सिक्स से फिफ्टीन बनाने के लिए मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा से फाइव बाई थ्री से, फाइव बाई थ्री से करना पड़ेगा, फाइव बाई टू से, ठीक है ना। फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई करोगे, देखो six into five by two करोगे आप, ये थ्री हो जाएगा, फाइव से फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो सेम चीज़ हमें यहाँ पे भी करनी पड़ेगी नीचे वाले में, पहले हमें फाइव को डिवाइड करना पड़ेगा टू से, ठीक है, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें वन पॉइंट फाइव से, ठीक है। फिर हमने मल्टीप्लाई का जो नंबर आया हमारा ए आया, इसको हमने मल्टीप्लाई किया वन पॉइंट फाइव से। फिर सी निकालना हमें, तो सी को मल्टीप्लाई करना है फाइव बाई टू से, तो फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई हो गया ये। ऐसे जाके ये क्वेश्चन होगा, ठीक है। समझ में आ रहा है, थोड़ा कैलकुलेटिव लग रहा है, है ना, बट चिंता की कोई बात नहीं है। चलिए आगे करते हैं। देखो ये तो ढाई ढाई आगे two point five, two point five, two point five का स्क्वायर कर दो, टू फाइव स्क्वायर होता है कितना, पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस होता है, सिक्स पॉइंट टू फाइव हो गया। इसको मल्टीप्लाई करना है वन पॉइंट फाइव से, ठीक है। तो आंसर आपको सीधे सीधे पता, पता लग रहा है कि सी आएगा आंसर, है ना। कैलकुलेशन अगर आपकी अच्छी है, आपको पता लग रहा है कि इसको मल्टीप्लाई करोगे पहले वन से तो सिक्स पॉइंट वन फाइव हो जाएगा, वन सिक्स पॉइंट टू फाइव एक से मल्टीप्लाई करके, है ना। उसमें ऐड कितना करोगे, सिक्स पॉइंट टू फाइव का आधा, point five, six point two five into one point five मतलब होता है एक बटा दो। तो मल्टीप्लाई करोगे तो आप कम से कम तीन तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, है ना।
टू फाइव का वन फाइव जीरो हो जाएगा, इसको ऐड कर दो, थ्री पॉइंट कितना हो जाएगा, नहीं वन टू फाइव होगा ये, एक सौ पच्चीस दूनी कितना होता है, ढाई सौ होता है ना, डेढ़ सौ नहीं होता, ठीक है। तो हो जाएगा आपका three point one two five. Calculation अच्छी रखो, आपको बहुत काम आएगी कैलकुलेशन, है ना। मैंने बिना किसी को कैलकुलेट किए मुझे पता लग गया था ये नौ के बराबर बराबर वैल्यू आएगी, है ना। बत्तीस तो कहीं से नहीं आने वाली, पाँच से छोटा तो आएगा नहीं, ढाई भी आएगा नहीं, तो ये कितना हो जाएगा नाइन पॉइंट थ्री फाइव, ठीक है। कैलकुलेशन बहुत फ़ायदे करती है आपको हर exam में, ठीक है ना, इसलिए मैं कैलकुलेशन में बहुत जोर देता हूँ। चलिए, ये इतना बड़ा सा क्वेश्चन दिख रहा है कुछ, है ना, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है। हाँ, यूपीएससी के सीट सेट के हिसाब से तो काफ़ी डेंजरस सा सवाल लग रहा है ये, है ना। चलिए कोई दिक्कत नहीं, करते हैं इसको आराम आराम से। A person X from place A, another person from another person Y from a place B set out at the same time to walk towards each other. देखो क्या बोलना चाह रहा है, अ, एक प्लेस ए था, एक प्लेस बी था, यहाँ से कोई एक्स पर्सन, यहाँ से कोई वाई पर्सन निकला, ठीक है ना, आपस में मिलने के लिए। The places are separated by distance of fifteen kilometre, इनके बीच में डिस्टेंस जो है फिफ्टीन किलोमीटर की थी, ठीक है। फिर क्या बोला, X walks with uniform speed of one point five kilometre per hour. X की जो स्पीड है वो one point five kilometre per hour है, ठीक है। And Y walks with uniform speed of one kilometre per hour in the first hour, ठीक है, with uniform speed of one point two five in the second hour. देखो ना, बी की स्पीड है ना जो इंक्रीज हो रही है, पहले कितना चल रहा है ये one point five kilometre per hour से चल रहा है, फिर इसकी, सॉरी पहले वन, वन, वन से चल रहा है, मतलब वन पॉइंट जीरो मिटाई दो, इसे चल रहा है यहाँ पे वन पॉइंट जीरो मतलब वन किलोमीटर पर आवर, ठीक है। फिर ये अगले घंटे में चल रहा है आपका one point two five kilometre per hour, ठीक है। फिर ये चल रहा है आपका वन पॉइंट फाइव, ऐसे करके सो ऑन, ऐसे करके इंक्रीज हो रहा है इसका, है ना। अब देखो फाइव आवर्स इन्होंने ऑप्शन, ऑप्शन में दिया हुआ कि they take five hours to meet. खुद चेक करके देख लो एक बारी कि फाइव आवर में कितना हो रहा है, ये कितना चलेगा, फोर्थ आवर में कितना चलेगा, फोर्थ आवर में चलेगा one point seven five, fifth hour में कितना चलेगा, टू चल जाएगा, पॉइंट टू फाइव से इंक्रीज करोगे तो टू चल लेगा, ठीक है ना। एक घंटे की स्पीड देखो इसकी क्या आती रहेगी बार बार, डेढ़ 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 करके पाँच टाइम हो जाएगा डेढ़, है ना, बार बार इसके डेढ़ हो गए तो डेढ़ से फाइव को मल्टीप्लाई कर लो, सेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा।
बेसिकली क्या करना है, इस ये पूरी डिस्टेंस कंप्लीट पंद्रह किलोमीटर होना चाहिए बीच में इसके ना, ये यहाँ से चला जितना ये पाँच घंटे चलेगा, जो रेस्ट स्पीड, जो रेस्ट डिस्टेंस है वो इसके बाद इसको द्वारा ट्रेवल होनी चाहिए, है ना। तो ये तो साढ़े सात आ गया। अब जो साढ़े सात, अगर ये साढ़े सात आ रहा है ऐड होके, तो इसका मतलब दोनों पाँच घंटे बाद ही मिलते हैं, ठीक है। अब इसको, इसको कैलकुलेट करो, इसको ऐड करोगे, देखो कैसे वो ऐड होगा, देखो एक दो तीन चार, चार दो छः हो गया, छः हो गया, प्लस ये पॉइंट सेवन फाइव और पॉइंट टू फाइव, ये एक बन जाएगा, ये एक हो गया, ठीक है। अब ये पॉइंट फाइव इसका भी हो गया, ये कितना सेवन पॉइंट फाइव हो गया। तो सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर ये चल रहा है, सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर ये चल रहा है। It means they take five hours to meet, पाँच घंटे मिल रहे हैं उनको मिलने के लिए, ठीक है ना। चलिए पहला तो बिल्कुल सही है। They meet midway between A and B, ये तो होगा ही, बीच में ही तो मिलेंगे और कहाँ मिलेंगे, एक दूसरे की तरफ चल रहे हैं ना, towards each other, towards each other बोला है तो ऑब्वियसली बीच में मिलेंगे कहीं पे, है ना। चलिए आ, दोनों सही हैं, तो मतलब इसका आंसर हो जाएगा बोथ वन एंड टू। चलिए अगला क्वेश्चन करें। ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। आ, थोड़ा रेशियो की समझ होनी चाहिए इसमें, थोड़ा परसेंटेज की समझ होनी चाहिए, बाकी कुछ इतना डिफिकल्ट नहीं है, बट अच्छा क्वेश्चन है। ये CDS के लायक है पूरा, CDS में भी आ सकता है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। A student appeared in six papers, छह पेपर उसने दिए। The maximum marks are the same for each paper, ठीक है, मैक्सिमम Marks सेम है, मैक्सिमम Marks जो है सेम है। His marks in these papers are in the proportion of 5 ratio 6 ratio 7 ratio 8 ratio 9. क्या रेशियो है आपका देखो, 5 ratio 6 ratio 7 ratio 8 ratio 9 ratio 10। But एक चीज और बोल रहा है ये, ओवरऑल ही स्कोर्ड 60%, ठीक है ना, ओवरऑल इसके कितने 60% आ गए, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, in how many number of papers did he score less than 60% of the maximum marks. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। यहाँ पे देखो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले क्या करूँगा मैं, इसको मान लो आप let, let maximum marks be, max marks be, मैंने, मैंने मैक्सिमम Marks कितने से मान लिया, 100 मान लिया, क्योंकि 100 से परसेंटेज का बेस, अ, कंपेयर करना आसान होता है, ठीक है ना। अब, अब क्या होगा देखो, टोटल 6 सब्जेक्ट हैं तो टोटल Marks कितने हो जाएंगे, 600 हो जाएंगे, है ना। अब मैं सबको ऐड करूंगा, के के कर दूंगा पहले, के आपका, अ, मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, सबको ऐड करूँगा तो मैं कितना आ रहा है ये ऐड करो, five six eleven eighteen, eighteen और एट आपका हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स और नाइन आपका ट्वेंटी सिक्स और नाइन थर्टी फाइव और टेन फोर्टी फाइव के। देखो फोर्टी फाइव के, जो फोर्टी फाइव के है ना वो बेसिकली क्या है, इस सिक्स हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट उन्होंने लिखा है यहाँ पे। ओवरऑल ही स्कोर्ड सिक्सटी परसेंट, जो जितने भी टोटल इसके Marks आए हैं वो ओवरऑल Marks का सिक्सटी परसेंट था। सिक्स हंड्रेड का कितना है, सिक्सटी परसेंट है। फोर्टी फाइव के की वैल्यू आ गई आपकी थ्री सिक्सटी, के की वैल्यू कितनी आ गई, डिवाइड कर दो। ऐसा करना आसानी होता है क्योंकि पैंतालीस दूनी नब्बे होता है, मतलब आठ आ जाएगा इसमें, है ना। और फोर्टी फाइव टू जा नाइन्टी, नाइन्टी फोर जा कितना होता है, थ्री सिक्सटी होता है, तो टू इंटू फोर आपका एट हो गया। के की वैल्यू कितनी आ गई, एट आ गई। अब यहाँ पे के की वैल्यू पुट कर दो, आपको सारी वैल्यूज मिल जाएंगी, है ना। यहाँ पे कितना आ जाएगा देखो एट्टी आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा सेवेंटी टू आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा सिक्सटी फोर आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा फिफ्टी सिक्स, यहाँ पे कितना आ जाएगा एट सिक्स जा फोर्टी एट, यहाँ पे कितना आ जाएगा फोर्टी। तो देखो साफ साफ दिख रहा है आपको, थ्री सब्जेक्ट्स ऐसे हैं, थ्री सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिसमें उसके Marks, अ, सिक्सटी परसेंट से कम है, ठीक है ना। ये मैंने सौ माना था, कि जैसे हमने इसको सौ माना ना, वैसे ही मुझे पता लग गया यहाँ पे फोर्टी आया तो ये फोर्टी परसेंट हो गया सौ का, यहाँ फोर्टी एट आया तो फोर्टी एट परसेंट हो गया, फिफ्टी सिक्स आया तो फिफ्टी सिक्स परसेंट हो गया ना। सौ की जगह कोई और नंबर मानते तो it would be difficult for you to calculate the percentage, है ना, कि कितना परसेंट है। चलो आसान क्वेश्चन था ये भी, है ना, आसान तो नहीं कहेंगे इसको, जिसको थोड़ा परसेंटेज वगैरह की समझ नहीं है, रेशियो की समझ नहीं है, उसको थोड़ा दिक्कत आएगी इस क्वेश्चन में, ठीक है। चलिए अब ये क्वेश्चन करते हैं, ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है ये, बेसिकली आपका सिलोगिज्म का है, सिलोगिज्म का क्वेश्चन है ये। कर लेते हैं, हमें क्या है, डायग्राम बना लेते हैं, है ना। मैं ये सब कुछ नहीं पढ़ रहा, ये स्टार्टिंग में क्या है, सीधे स्टेटमेंट पे आ रहा हूँ मैं। सम कैट्स आर अलमीराज, ठीक है, सम कैट्स आर अलमीराज, तो बना दो सीधे सीधे सीधे, सम कैट्स आर अलमीराज, ये कैट्स होगी, ये आपका हो गया अलमीरा। फिर क्या बोला, some almirahs are chairs, some almirahs are chair, some almirahs क्या हो गया आपका। फिर बोला और चेयर्स आर टेबल्स, जितनी भी चेयर थे ना सबको टेबल बना दो, ये कितनी होगी, टेबल्स होगी, सब चेयर क्या होगी, टेबल, ठीक है। अब क्या पूछना चाह रहा है ये, ध्यान देना इसमें क्या बोलना चाह रहा है। Certainly some almirahs are tables, certainly ये बोल रहा है कि सम अलमीरा तो टेबल होंगे ही होंगे। ऑब्वियसली यहाँ पे दिख रहा है आपको, देखो ये जो टेबल का जो आपका, अ, जो सर्कल है वो अलमीरा पर भी जा रहा है, तो इसका मतलब certainly some almirahs are tables, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। अब फिर क्या बोल रहा है, some cats may not be chairs, some cats may not be chairs. देखो यहाँ पे कैट है, यहाँ पे क्या है, चेयर है, तो ऑब्वियसली पता लग रहा है some cat may not be chair, ठीक है, मे नॉट बी चेयर, कुछ कैट जो है चेयर ना हो, है ना। तो पहला भी सही है और कंक्लूजन दूसरा भी सही है, तो आपका बहुत conclusion 1 and 2 3 ट्रू हो जाएँगे, है ना। देखो ये कैट अलमीरा नहीं है, बोलना चाह रहा है सम कैट अलमीरा नहीं है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे सम कैट क्या बोला, sorry, some cats may not be chairs, chairs नहीं है, तो ऑब्वियसली ये सर्कल इससे मीट नहीं कर रहा है ना, मीट कर भी सकता है नहीं भी कर सकता है, तो हमें सर्टेनली नहीं पता कि क्या हो सकता है, मे नॉट बी चेयर्स, तो बिल्कुल सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है, ठीक है ना। तो कितना हो गया, अगर यहाँ पे लिखा था, अ, certainly some chairs, some cats are chairs, तो वो स्टेटमेंट क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है, ठीक है ना। चलिए आज के लिए इतना ही क्वेश्चन करें, है ना, आज के लिए इतने ही क्वेश्चन करते हैं। क्या मैं पार्ट्स में ले आऊँगा कुछ वीडियोस को, है ना, क्योंकि क्या होता है वीडियो लंबी हो जाती है एक बार में, आधा एक घंटा, ये मुझे लग रहा है आधे घंटे की वीडियो बन चुकी होगी, है ना, और बच्चे क्या होता है देखते नहीं है फिर ढंग से, तो एक नया पार्ट लेके आता हूँ, मैं और क्वेश्चंस करवा देता हूँ, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही काफ़ी है, ठीक है। तो देखिए अगर सेशन अच्छा लगता है तो उसको लाइक कर दिया करो, सब्सक्राइब कर दिया करो और शेयर भी कर ही दिया करो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको मैं डिफेंस मैथ्स के रिलेटेड, डिफेंस में जो चीज़ें भी आ सकती हैं, डिफेंस मैथमेटिक्स में जो भी हेल्प हो सकती है आपको मैं करूँगा, ठीक है। आपको मेरे Marks देखने हैं, CDS के Marks देख सकते हो आप, ठीक है। मैंने CDS के Marks दिखाए हैं, AFCAT के Marks दिखाए हैं, अपने शो किए हैं, तो उसके बेस पे मैं आपको हेल्प करूँगा कि कैसे कैसे आपको मैथमेटिक्स में क्वेश्चंस करने हैं, कैसे कैसे, अ, कैलकुलेशन करनी है, कैसे कैसे कैलकुलेशन आपकी हेल्प करेंगी, है ना। तो ये सब चीज़ें हम करेंगे आगे आने वाले सेशंस में, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, ठीक है। Okay, bye bye, take care.